हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this wonderful channel Aakash BYJU'S NEET YouTube channel में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। मैं आपका अपना डॉक्टर सचिन कपूर एक बार फिर से आपके सामने हूं जी एक और बेहतरीन सेशन लेकर के, और सेशन का विषय है साइंटिस्ट्स एंड their contributions. महान वैज्ञानिक जिन्होंने ढेर सारी अलग-अलग तरह की खोज करी है, जिसके कारण आज हम विज्ञान को इतने बेहतर तरीके से जान पाए हैं। जिन वैज्ञानिकों का आज हम जिक्र करेंगे वो आपकी Class 11th की NCERT, Class 12th की NCERT में उन सबके नाम मेंशन्ड हैं। 11वीं क्लास से शुरू करते हुए हम 12वीं क्लास तक बढ़ेंगे। Class 11th का जैसे कि आप जानते हैं सबसे पहला चैप्टर आता है लिविंग वर्ल्ड, फिर biological classification, plant kingdom, animal kingdom, उसके बाद structural organisation in plants, animals. तो देखते जाएंगे कि भाई अलग-अलग क्षेत्रों में किन-किन वैज्ञानिकों का क्या-क्या योगदान रहा है। I am sure you all are going to enjoy this session. एक बार लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा एंड, uh, जो, जो जो सवाल मैं आपसे पूछता रहूं ना उसका जवाब जरूर देते रहना, because आपने भी अभी तक काफी तैयारी कर ली है तो काफी सारी चीजें आपको पता होंगी। ठीक है जी, क्लियर है? Hello Ayush, hello Vikram, hello mister Rathore, Sonu Kumar. Sonu तुम तो मेरे डाई हार्ड फैन बन चुके हो, हर सेशन में तुम होते हो जरूर। I wish you a very bright and prosperous future. याद रखिएगा वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनना है। ग्रेट जी। निखिल कह रहे हैं कैरोलस लीनियस का जिक्र आता है लिविंग वर्ल्ड में, बिल्कुल सही कहा जी आपने। मैं आपका अपना doctor Sachin Kapoor with MPhil and PhD degree, more than 23 years of teaching experience, 10 lakh से ज्यादा स्टूडेंट्स एंड टीचर्स मुझसे पढ़ के आज जिंदगी में एक बेहतरीन मुकाम पे हैं। अगला नंबर आपका है प्रतीक जी, सोनू, अभय कुमार जी, याद रखिएगा आपको भी वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनना है ना, बिल्कुल, कि गूगल में आपका नाम डाला जाए और आपके बारे में सारी जानकारी मिल जाए। अच्छा, कभी आप लोगों ने मुझे ढूंढा है गूगल पे? How many of you have searched about me on Google? Tell me, क्या आपने कभी लिखा है उसमें who is Doctor Sachin Kapoor? एक बार सर्च कीजिएगा। हेलो सज्जन सिंह, हेलो रुद्रांश, कैसे हो? इमरान, सोनू कुमार, निखिल, प्रतीक, हाँ मैक्सिमम बच्चे कह रहे हैं, अक्षय ठाकुर, अभय कुमार, आयुष, आयमान, प्रतीक की सर हमने आपको सर्च करा है गूगल पे। ग्रेट जी, thank you. Akshay Thakur कह रहे हैं आपका नाम ही काफी है। चलिए, जो भी नाम है वो आप ही लोगों की वजह से है, है ना, आपके बिना तो कुछ भी नहीं है ना। एग्रीड? <laughs> ग्रेट। चलो विक्रम, सलोनी, सौरभ, आगे बढ़े। चलो जी बढ़ते हैं, आज के सेशन का आगाज करते हैं। जो बच्चे मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, डी आर सचिन कपूर टॉक, इस पे आप मैसेज भेजिए। कोई क्वेरी है, आपको डाउट्स डिस्कस करने हैं, बाकी NEET एस्पिरेंट से किसी किस्म की बातचीत करनी है एकेडमिक्स से related, so you are most welcome to join this session.
तो शुरुआत कर लेते हैं जी उन वैज्ञानिकों की जिनका नाम मेंशन्ड है आपकी 11वीं क्लास की NCERT में, है ना। करें शुरू, लेट्स स्टार्ट। पहला चैप्टर कौन सा है Class 11th का? पहला चैप्टर है लिविंग वर्ल्ड, जिसके जरिए आपका इंट्रोडक्शन हुआ था Biology से। याद कीजिए जब आप 11वीं क्लास में आए थे, पहला चैप्टर आपने ये पढ़ा था। कुछ चीजें आपको इजी लगी होंगी, कुछ चीजें मुश्किल भी लगी होंगी, कुछ चीजें बोरिंग भी लगी होंगी इस चैप्टर में, और आपने तब इतना गौर भी नहीं किया होगा कि भाई, अम, वैज्ञानिक का नाम भी दिया हुआ है। लिविंग वर्ल्ड चैप्टर शुरू होते ही सबसे पहले पन्ने पे ही जिक्र आता है अर्नस्ट मायर का। अच्छा, एक काम करना है, कॉपी पेन रख लो अपने साथ, साइंटिस्ट का नाम और उसके सामने उसकी कंट्रीब्यूशन वन सेंटेंस में लिखते जाना, ठीक है अभय, तो इजी रहेगा, राइट जी। अर्नस्ट मायर, सवाल ये पूछा जाएगा that who is regarded as Darwin of twentieth century, that is Ernst Mayr. 1904 से लेकर के 2004 तक इनका जीवन काल है। 5 जुलाई 1904 को जर्मनी में इनका जन्म हुआ था और ही joined Harvard's faculty of arts and sciences 1953 में। He got retired in 1975 assuming the title. इनको इस टाइटल से भी नवाजा गया। बड़ा लंबा चौड़ा टाइटल है भाई, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, टाइटल तो चाहे हम नहीं याद रख सकते, हमसे सवाल जो पूछा जाएगा वो यहीं पे है। NEET में ये क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है, who is regarded as Darwin of twentieth century, Ernst Mayr. एक बार मुझे चैट बॉक्स में नाम लिख करके भेज दीजिए अर्नस्ट मायर, जल्दी से, ताकि रिवाइज भी हो जाए, मुझे भी लगे कि आप साथ-साथ सीख रहे हैं चीजें, ठीक है जी। देन नेक्स्ट जिक्र आता है सज्जन बेटा, आस्था ने कहा इनको ट्रिपल क्राउन ऑफ Biology के टाइटल से भी नवाजा गया है। बिल्कुल सही कहा आपने, ये हम अर्नस्ट मायर के बारे में कह रहे थे, triple crown of Biology. Carolus Linnaeus, Biology का जिक्र हो और लीनियस का नाम ना आए इरम बेटा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आप जानते हैं लीनियस का कंट्रीब्यूशन रहा है binomial nomenclature, right? So binomial nomenclature was proposed by Carolus Linnaeus in his book. किताबों के नाम याद रखने होंगे, Systema Naturae Species Plantarum. Can this be framed as a question in NEET? Answer is yes. So Carolus Linnaeus पे आपसे दो सवाल बन सकते हैं। बायनोमियल नॉमेनक्लेचर का कंसेप्ट किसने दिया था? कैरोलस लीनियस ने, राइट? बुक्स सिस्टमा नेचुरे किसने लिखी है? स्पीशीज प्लांटेरम किसने लिखी है? तो दैट इज कैरोलस लीनियस। अच्छा, कोई मुझे बता सकता है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज किताब किसने लिखी है? जल्दी से चैट बॉक्स में सबसे पहले जो जवाब देगा उसके लिए मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं। बताओ जी, origin of species, Ayman Fatima ने जवाब दिया बिल्कुल सही, आलम ने भी, आयुष्मनी ने, चार्ल्स डार्विन, प्रतीक का जवाब भी सही है। ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नाम की जो किताब है जो आप पढ़ते हैं जब आप इवोल्यूशन पढ़ते हैं क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में, बिल्कुल सही। दीपू सयन मोंडल आपका जवाब भी सही है। Origin of species is by Charles Robert Darwin. Charles Darwin भी कह देते हैं। डार्विन के जीवन की भी बड़ी विशेष बातें हैं। अनिल जैन, निखिल, प्रेम, बताऊंगा मैं आपको, डार्विन की भी बड़ी खास बातें हैं, विल डिस्कस जब अभी हम क्लास ट्वेल्थ के साइंटिस्ट का जिक्र करेंगे। ठीक है जी, तो जो पहला चैप्टर आता है उसमें इन वैज्ञानिकों का जिक्र है। अक्षय, रवि, ठीक है, Mangifera indica Linn by Linnaeus, Vikram Dey, बिल्कुल सही जवाब। मैंजीफेरा इंडिका, आम, रसीला मीठा आम। दूसरे चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, that is biological classification. और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन अधूरा है जब तक हम जिक्र नहीं करेंगे एरिस्टोटल का, अरस्तु। एरिस्टोटल को अरस्तु भी कहते हैं हम, ठीक है Sonu. Father of biology, Aristotle is regarded as father of biology. Biology के भीष्म पितामह रहे हैं ये। और क्या आपको पता है इन्हें फादर ऑफ जूलॉजी भी कहा जाता है? फादर ऑफ जूलॉजी भी एरिस्टोटल है। अच्छा, कोई मुझे बताएगा फादर ऑफ बॉटनी? जल्दी से जल्दी से Imran, father of botany. Lecture का लिंक ज्यादा लोगों के साथ शेयर कर दो, let more and more people with common goal join this platform. और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं करा है। बताओ, थियोफ्रेस्टस बिल्कुल सही कहा है प्रेम ने, इमरान ने, आयुष ने, सलोनी ने, आलम ने कि थियोफ्रेस्टस जो हैं, shall we write here Theophrastus regarded as father of botany. Okay, तो father of zoology Aristotle, father of biology Aristotle. क्या आप जानते हैं Theophrastus was a student of Aristotle? अच्छा, एक चीज और है, एरिस्टोटल को फादर ऑफ एंशिएंट एम्ब्रियोलॉजी भी कहा जाता है। फादर ऑफ एंशिएंट एम्ब्रियोलॉजी, भ्रूण विज्ञान। फादर ऑफ मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी कौन है? Carl von Baer. Carl von Baer है ना मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी के, तो ये एंशिएंट एम्ब्रियोलॉजी के हैं। Aristotle was the first to classify dolphins as mammals. Aristotle ने कहा था कि डॉल्फिन्स हैं जो मैमल्स होते हैं वो, and he studied the embryonic development of chick. मुर्गी का अंडा जो है फर्टिलाइज्ड एग, उसमें से किस तरह से चूजा निकलता है, ये उन्होंने स्टडी किया था। अक्षय ठाकुर कह रहे हैं सर जो क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है उसमें आप बॉटनी भी कराओगे। अच्छा, क्या आप चाहते हो कि मैं बॉटनी के भी कुछ चैप्टर्स पढ़ाऊं? बताइए, how many of you want this thing कि आप मुझसे photosynthesis, respiration, transportation in plants, plant reproduction, ये चैप्टर्स पढ़ना चाहते हैं? एक बार चैट बॉक्स में मुझे बताइए जल्दी से, how many of you want this?
ग्रेट, मेजॉरिटी बच्चे कह रहे हैं यस। चलिए ठीक है, ग्रेट ग्रेट, तो चलो ठीक है, आपकी ख्वाहिश पूरी करेंगे, प्रॉमिस। बॉटनी के कुछ चैप्टर्स मैं शेयर कर लूंगा पंखुड़ी मैम, बीना मैम के साथ। Done, I will do that. मुझे भी मजा आएगा पढ़ाने में। ओके, एरिस्टोटल की कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं। Aristotle classified living things as plants and animals. इन्होंने कहा कि भैया प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, ये आपने क्लासिफिकेशन में पढ़ा है, है ना। उसके बाद हर्ब्स हैं, श्रब्स हैं, ट्रीज हैं। तो बेसिक जो है क्लासिफिकेशन का कंसेप्ट की शुरुआत इन्होंने करी थी। निखिल कह रहे हैं कि सर बायजूस के प्रीमियम में हमने आपसे बॉटनी पढ़ी है। यस, बायजूस का प्रीमियम प्रोडक्ट अगर आप खरीदते हैं तो उसमें कंप्लीट Biology मैंने आपके साथ कवर करा है। कैरलस लीनियस, अभी लीनियस का जिक्र पहले भी आया था, बिल्कुल आया था। Father of systematic botany, he gave two kingdom classification. ये बन गया जी हमारा क्वेश्चन कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया। स्पीशीज प्लांटेरम किताब लिखी है, सिस्टमा नेचुरल लिखी है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन में उन्होंने कहा था कि भैया पूरी दुनिया में जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं या तो प्लांट्स होते हैं या एनिमल्स होते हैं, पर ऐसा तो नहीं है, इसके अलावा भी तो और बहुत होते हैं। देन बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में नेक्स्ट साइंटिस्ट जिनका नाम आपने पढ़ा है अर्नस्ट हैकल। हैकल ने क्या दिया था जी Imran? He proposed three kingdom classification. अभी हमने टू किंगडम का जिक्र करा था, अब आ गया थ्री किंगडम। तो कौन सी किंगडम इन्होंने एस्टेब्लिश करी, ये भी क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। देखो मैं NEET में क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, एक एक चीज बता रहा हूं। This can be framed as a question in NEET, this can be framed as a question in NEET. Okay ना, प्रोटिस्टा इन्होंने इंट्रोड्यूस करा था, लेकिन भाई अब उसके भी डीमेरिट्स थे। It was not accepted because both prokaryotic and eukaryotic organisms containing chloro-, chlorophyll, they were grouped together. ये बातें आपने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ी हैं, तो हम इसकी डिटेल में नहीं जा रहे हैं। हर्बर्ट कोपलैंड अगले वैज्ञानिक है हमारे पास जी, हर्बर्ट कोपलैंड। इन्होंने दिया है फोर किंगडम क्लासिफिकेशन। तो चलो जी, एक सवाल ये बन गया इन वैज्ञानिक का कंट्रीब्यूशन कि फोर किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया है और इन्होंने कौन सी किंगडम इंट्रोड्यूस कर दी, क्या है जी? मोनेरा। मोनेरा, मोनेरा में क्या आते हैं? आप कहेंगे सर मोनेरा में आर्की बैक्टीरिया, you bacteria ये आते हैं, बिल्कुल सही। तो ये सवाल फ्रेम कर देगा एग्जामिनर, लिखते जाओ साथ साथ। हर्बर्ट कोपलैंड एरो डाल के लिख लेना, four kingdom classification, comma he introduced और ही एस्टैब्लिश्ड द किंगडम मोनेरा। अब इसके भी डीमेरिट्स थे, एल्गे, फंजाई, प्रोटोजोन सबको उठा करके प्रोटिस्टा में डाला गया था। बिल्कुल बिल्कुल पीडीएफ मिल जाएगा आपको बच्चे, आपको हम हर सेशन का पीडीएफ देते हैं। आप हमारा ग्रुप ज्वाइन करा होगा आपने, NEET aakash डिजिटल बायो की रणनीति टेलीग्राम ग्रुप। इसके अलावा आप मेरा टेलीग्राम रवि रवि बेटा ज्वाइन कर लीजिए, it is very simple. Chat box में भी आपके लिए हम अभी फ्लैश कर देते हैं, डॉक्टर सचिन कपूर टॉक, ठीक है, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इस पे भी आपके साथ पीडीएफ शेयर कर देंगे। देख लो, आपको अभी चैट बॉक्स में मैसेज किया जा रहा है ना, वहां पे क्लिक करो, मेरे पास मैसेज आ जाएगा, संदेश आएगा, मैं आपके निमंत्रण को स्वीकार कर लूंगा, तो आप मेरे ग्रुप में जुड़ जाएंगे। हेलो मोहम्मद परवेज, कहाँ थे तुम? मैं नाराज हूं तुमसे, सुबह से दो सेशंस ले चुका हूं, मैंने तुम्हें देखा नहीं वहां पे। I am angry with you. Okay ji, Herbert Copeland हो गया, उसके बाद आगे बढ़ते हैं विटेकर। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का जिक्र हो और विटेकर का नाम आए ना आए, आलम बेटा ऐसा हो ही नहीं सकता। आर एच विटेकर का कंट्रीब्यूशन है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। ये एक सवाल बना दिया एग्जामिनर ने। देखो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर में कितने सारे वैज्ञानिकों के नाम आ चुके हैं। इन्होंने क्या एस्टैब्लिश कर दिया भैया? इन्होंने कहा फंगाए, फंजाए, फंगस, फफूंद, राइट? क्लियर है जी? Based on what? Five kingdom classification का आधार क्या रहा है सलोनी? आधार रहा है ऑर्गेनिजम्स का cell structure, body organisation, reproduction, mode of nutrition और उनके phylogenetic relationships. Then Woese, Carl Woese, six kingdom या थ्री डोमेन वाली बात कही थी ना इन्होंने, वो मोनेरा को फर्दर डिवाइड कर दिया गया था आर्की बैक्टीरिया you bacteria में, तो तीन डोमेन हो गए। ये सवाल भी पूछा जाता है। This can be framed as a question in NEET. He separated Monera into eubacteria and archaebacteria. Archaebacteria वो भाई पुराने वाले ढीठ बैक्टीरिया, एक्सट्रीम एनवायरमेंटल कंडीशंस में जिंदा रह लेते हैं, थर्मो एसिडोफाइल्स हो सकते हैं। क्लियर है बच्चे? राइट, ठीक है, ओके। परवेज आलम कह रहे हैं सर हम लोग नमाज पढ़ने के लिए चले गए थे। अच्छा ठीक है, ओके, चलिए तब आपको माफी है। <laughs> हाँ, इसके भी पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे मेरे बच्चे, बिल्कुल मिलेंगे। तो देख लो, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में Carl Woese, R H Whittaker, Herbert Copeland, Ernst Haeckel, Carolus Linnaeus, Aristotle, इस चैप्टर में इतने सारे वैज्ञानिकों के नाम, उनका कंट्रीब्यूशन आपको पता होना चाहिए। फिर से देख लेते हैं, Aristotle, father of biology, father of zoology, father of ancient embryology, father of botany मैंने एडिशनल बता दिए थियोफ्रेस्टस, राइट जी। Then Carolus Linnaeus, father of systematic botany, two kingdom classification दिया था इन्होंने, स्पीशीज प्लांटेरम एंड सिस्टमा नेचुरे किताबें लिखी हैं। Ernst Haeckel, three kingdom classification इन्होंने एस्टेब्लिश करी थी, किंगडम प्रोटिस्टा। उसके बाद आ जाते हैं Herbert Copeland, four kingdom classification इन्होंने एस्टेब्लिश कर दी मोनेरा। उसके बाद आ गए R H Whittaker, five kingdom classification. पांच किंगडम्स कौन कौन सी हैं? Kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. किस आधार पर? Cell structure, body organisation, mode of nutrition, reproduction, phylogenetic relationships. Then आ गए कार्ल सिक्स किंगडम या थ्री डोमेन्स बना दिया था इन्होंने। मोनेरा को विभाजित कर दिया किसमें? यूबैक्टीरिया एंड आर्की बैक्टीरिया में। ठीक है जी। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में एक और वैज्ञानिक का जिक्र आता है, नाम देखिए स्क्रीन पे। सोनू क्लियर है? Arun, Dmitri, Dmitri Ivanovsky, D Ivanovsky, D Ivanovsky नाम सुनते ही ना ये चीज आ जाती है सामने, वायरस। वायरस को क्या बोलते हैं हिंदी में? विषाणु। बैक्टीरिया कीटाणु। Virus in Hindi is called what? बताइए मुझे, कोई बता सकता है जल्दी से वायरस को हिंदी में क्या बोलते हैं? He worked on tobacco mosaic virus and he found that viruses were smaller than bacteria, जो कि tobacco mosaic disease करते थे। Viruses connecting link between living and non-living. Outside the body of the host, viruses जो है वो non-living होते हैं, but when they enter into the body of the host, viruses living हो जाते हैं। आयुष कह रहे हैं विषाणु, दिलीप ने कहा जीवाणु, हाँ, रमन दुबे कह रहे हैं sir your teaching style is awesome, thank you so much Raman. इसी बात पे लाइक तो बनता है। अच्छा चलो जीवाणु हो विषाणु हो, लेकिन डी इवानोविस्की का नाम मत भूलिएगा। देन एम डब्ल्यू बेजोर्निक, थोड़ा सा <clears throat> प्रोनाउंस करने में मुश्किल है। इन्होंने कहा था कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम, मतलब infectious living fluid, and he coined the term virus. इन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया that extract from the infected tobacco plants causes diseases in healthy plants. ठीक है, ध्यान रखना, इन्होंने ये टर्म कॉइन किया था और इस वाली बात पे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। This can be framed as a question. ये कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम ये किसने कहा था? सोनू कह रहे हैं सर आपका ग्रामर गजब है। Thank you so much Sonu, I am thankful to my teachers जिनसे मैंने ये चीज सीखी, और मैं चाहूंगा भविष्य में जाकर के आप भी गर्व से ये बात कह सकें कि भाषा के ऊपर आपकी भी पकड़ मजबूत है, क्योंकि आपने वो चीजें मुझसे सीखी हैं। ऑल द बेस्ट। आगे बढ़ते हैं। Stanley, W M Stanley, he crystallized tobacco mosaic virus, right? चलिए जी, इनका कंट्रीब्यूशन भी याद रखना है। Who crystallized tobacco mosaic virus? W M Stanley. ठीक है, अगले चैप्टर पे बढ़े। Next chapter is plant kingdom. Crystallized का मतलब होता है रमन बेटा क्रिस्टल्स की फॉर्म में ऑब्टेन करना। Viruses can be crystallized.
How to remember dates, लिख लिख के याद होंगी, कोई भी शॉर्टकट नहीं है। सफलता के लिए सीढ़ियां लेनी ही पड़ती हैं, आसान रास्ते नहीं होते, लिखना तो पड़ेगा, लिख लिख के याद होगा। अब इतने सारे वैज्ञानिकों के नाम बताए हैं, ये भी लिख लिख करके याद होंगे। जब आप प्लांट किंगडम चैप्टर पढ़ते हैं Class 11th की NCERT में, तो जिक्र आता है बेंथम एंड हुकर का। Bentham and Hooker's system of classification, इन्होंने फ्लावरिंग प्लांट्स को क्लासिफाई किया था किस आधार पे, उनके ultrastructure, anatomy, embryology, phytochemistry. George Bentham, Joseph Hooker. आप जानते हैं ये जो जोसेफ डाल्टन हुकर थे, ये डार्विन के मित्र थे। चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन जब अपनी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को लेकर के, थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन को लेकर के किताब लिख रहे थे, तो जोसेफ डाल्टन हुकर से भी वो काफी बातों को लेकर के प्रभावित थे। लुइस पास्चर का कंट्रीब्यूशन क्या है, अभी आप थोड़ा सब्र बनाए रखिए, बिल्कुल बताएंगे आपको लुइस पास्चर के बारे में भी। सो बेंथम एंड हुकर ने जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया, it is a natural system of classification. ठीक है जी। उसके बाद अगला चैप्टर आ जाता है सेल। चलो कोई मुझे बताएगा कि सेल चैप्टर में आपने कौन-कौन से वैज्ञानिकों के बारे में पढ़ा है? सेल वर्ड सुनते ही कौन-कौन से साइंटिस्ट का नाम आपके दिमाग में आ जाता है? क्या आपको रॉबर्ट हुक याद आते हैं? बिल्कुल आते होंगे। क्या आपको रॉबर्ट ब्राउन याद आते हैं? इन सबके नाम के आगे ज्यादातर रॉबर्ट क्यों लगा होता है? Robert Hooke, Robert Brown, then Schleiden and Schwann, cell theory वाले, याद है? हाँ जी। एंटनी वॉन ल्यूवेनहॉक, बिल्कुल सही। विक्रम ने कहा Schleiden and Schwann, Allam, then Gangaram, Rudolf Virchow कहा सचिन ने, बिल्कुल सही, रुडोल्फ विर्चो। सोनू कह रहे हैं कि Biology वर्ड सुनते ही दिमाग में ना दो चीजें जरूर आती हैं, एक डार्विन और एक मेंडल। बिल्कुल सही, एक जेनेटिक्स के पितामह रहे हैं और एक इवोल्यूशन को लेकर के। चलो अब मैं सेल में कौन-कौन से वैज्ञानिकों का जिक्र NCERT करती है वो देख लेते हैं जी। रॉबर्ट हुक, याद है Micrographia, he was first to observe the cells. अच्छा, जो सेल उन्होंने ऑब्जर्व करे थे वो एक्चुअल में वो सेल्स नहीं थे, वो सेल वॉल थी, है ना। वो जो डेड कॉर्क सेल होते हैं उनको ऐसा दिखा था ना, वो हनी कोम्ब लाइक स्ट्रक्चर ऐसे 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 करके उनको दिखा था। सेल का वर्ड का मतलब समझते हैं? सेल वर्ड, सेल मतलब होता है चैम्बर, जेल को भी सेल कह देते हैं। अच्छा, हम सेल फोन भी तो बोलते हैं, आपको पता है मोबाइल फोन को सेल फोन क्यों बोलते हैं? सिंगर एंड निकलसन का भी जिक्र करेंगे, सुमित पांडे, जॉर्ज पैलेडे का भी जिक्र करेंगे। Sir 50% bio completed, physics chemistry 5%, क्या अभी से 660 पॉसिबल? देखो ये 660 स्कोर की तो कोई पॉसिबिलिटी, कोई गारंटी आपको भगवान भी नहीं दे पाएंगे। 5% Physics Chemistry हुई है तो बड़ा मुश्किल है, it's very difficult. आपको बहुत बहुत कड़ी मेहनत की जरूरत है। आपने उन बच्चों के साथ जाकर कंपीट करना जो दो-दो साल से तैयारी कर रहे हैं, है ना। सो इतना हल्के में मत लीजिए किसी कॉम्पिटिशन को। सो सेल फोन क्यों बोलते हैं मोबाइल फोन को, कभी सर्च कीजिएगा इस बारे में। रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक का जब जिक्र होता है तो माइक्रोग्राफिया, याद है माइक्रोग्राफिया क्या था?
जो उन्होंने देखे थे वो डेड कॉर्क सेल्स थे, माइक्रोस्कोप के नीचे देखे थे। कैमिलो गोल्जी, सही कह रहे हो आप, कैमिलो गोल्जी का भी जिक्र आएगा अभी गोल्जी अपरेटस को लेकर। इमरान कह रहे हैं सेल का मतलब हो गया हॉलो स्पेसेस या कंपार्टमेंट्स, बिल्कुल ठीक है आपने। एंटनी वॉन ल्यूवेनहॉक, बहुत पुराने जमाने में इतने बेहतरीन तरीके के माइक्रोस्कोप्स, इतनी बढ़िया टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे और खोज होती गई, टूल्स एंड टेक्निक्स आते गए, तो जूलॉजी एंड बॉटनी में खोज भी और बेहतर तरीके से होती गई। Antony von Leeuwenhoek, he was the first to observe live cells, very important. This can be framed as a question. और उन्होंने नाम दिया था एनिमलक्यूल्स, राइट? याद रहेगा जी सबको? ओके, नेक्स्ट आते हैं रॉबर्ट ब्राउन, न्यूक्लियस। अब भाई सेल है तो सेल के अंदर तो न्यूक्लियस भी होगा महेंद्र बेटा। आ, नीलाभ कुमार गुप्ता कह रहे हैं न्यूटन। आ, न्यूटन का जिक्र हम Biology में नहीं Physics में करते हैं। Robert Brown, he was first to discover nucleus, right? Plant cells जो होते हैं उनमें न्यूक्लियस उन्होंने डिस्कवर किया था। Micrographia was the book which Robert Hooke first coined the name cellula. Okay, NEET exam consistency and best teacher मांगता है, जैसे कि डॉक्टर सचिन कपूर, ये सोनू कुमार ने लिखा। थैंक यू सोनू, तुम्हें मेरी लाज रखनी है। अब तुम बातें तो इतनी बड़ी बड़ी करते हो, अगर नीट में अच्छे मार्क्स नहीं आए ना तो पिटाई होगी तुम्हारी। <clears throat> ओके, रोहित बेटा आगे बढ़ सकते हैं। आहान ने कहा सर सेल शब्द का मतलब होता है एक छोटा चैम्बर, एक छोटा कमरा, एक रूम। तभी तो मैं कह रहा हूं मोबाइल फोन्स को भी तो सेल फोन कह देते हैं ना, तो वहां सेल वाली चीज क्या होती है? आप ये तो नहीं समझते कि भाई उसके अंदर जो बैटरी डली होती है उसको सेल बोल देते हैं। नहीं नहीं नहीं, अलग रीजन है इसका, ढूंढना कभी। सेल Biology में अगले वैज्ञानिक का जिक्र मैं करना चाहूंगा, that is Schleiden, Matthias Schleiden. Schleiden and Schwann का जिक्र होता है ना जब हम सेल थ्योरी की बात करते हैं, right Neelam? He was a German botanist and examined a large number of plants. Because he was a botanist, so he studied large number of plants. He observed that all the plants are composed of different kinds of cells which form tissues. Basic बात है, है ना रोहित? हम जानते हैं cells they group to form tissues, tissues form organs, organs form systems, and then system forms the individual. Schleiden का जिक्र होगा तो शॉन का जिक्र भी जरूर आएगा। शॉन ने स्टडी करे थे अलग अलग तरह के animal cells. Schleiden was a botanist, Schwann was a zoologist. He reported that cell has a thin outer layer which is called plasma membrane. इन्होंने कंक्लूड करा था, finally he concluded that plants have cell wall. He hypothesized that the bodies of animals and plants are composed of cells and products of cells. Cell theory में शील्डन एंड शॉन का कंट्रीब्यूशन है, राइट जी? क्लियर है मेरे बच्चे? अच्छा, आपको याद है माइलिन शीथ एक्सॉन के चारों तरफ कौन से सेल्स बनाते हैं? Myelin sheath, which is also called medullary sheath, myelin sheath is produced by Schwann cells. याद है? हाँ, इमरान ने सही कहा, न्यूरोलेमोसाइट्स भी कहते हैं। तो ये आ गए ना शॉन, ठीक है जी, क्लियर है, राइट। शॉन सेल्स बनाते हैं और माइलिन शीथ मेडुलरी शीथ है, मेड अप ऑफ लिपिड्स है, इंसुलेशन का काम करती है। आगे बढ़ते हैं जी, सेल थ्योरी में किनका कंट्रीब्यूशन था? सेल थ्योरी में शील्डन एंड शॉन दोनों ने मिलकर के ये थ्योरी दी है। शील्डन ने कहा, उन्होंने ऑब्जर्व करे थे plants, they are made up of different types of cells, the same applies to animals. Schwann observed that all the animals are made up of different types of cells. So formulate हो गई cell theory. All plants and animals are composed of cells and the cell products. Simple. Next, <clears throat> ये कंसेप्ट आपको याद है, omnis cellula e cellula, Rudolf Virchow के द्वारा दिया गया है ये कंसेप्ट, ये इग्नोर कर दीजिएगा, राइट जी। Rudolf Virchow said that cells they arise from pre-existing cells. जैसे लुइस पास्चर ने कहा था ना, life arises from pre-existing life, याद है ना, जब हमने ओरिजिन ऑफ लाइफ पढ़ा है क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में, इवोल्यूशन में, life arises from pre existing life, तो इन्होंने कहा था भैया cells arise from pre existing cells. तो ये स्टेटमेंट याद रखना, omnis cellula e cellula, this is important, this can be framed as a question in NEET. Ayush clear है मेरे बच्चे? चलो अगला, जो मॉडर्न सेल थ्योरी है, एक तो cell theory Schleiden and Schwann ने दे दी, जो भी उनकी अपनी कंट्रीब्यूशन थी। रुडोल्फ विर्चो ने उसमें पॉइंट ऐड कर दिया था ऑमनिस सेलुला ई सेलुला। तो अब हमारे पास आ गई भाई modern cell theory. Modern cell theory क्या कहती है? मॉडर्न सेल थ्योरी कहती है all organisms are composed of cells and cell products. और इसमें एक और पॉइंट ऐड कर देना है, all cells they arise from the pre existing cells, है ना। चैट बॉक्स में <coughs> इस समय आपको मेरा टेलीग्राम आईडी बताया जा रहा है, जो भी बच्चे पूरे सेशन का पीडीएफ चाहते हैं या किसी भी किस्म की जानकारी चाहते हैं वो ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, that is doctor Sachin Kapoor talk. Okay, इसके अलावा there is another important Telegram group, bio की रणनीति, ठीक है, you can join this also. Clear Rohit, can we proceed forward? सबने लाइक का बटन प्रेस कर दिया है ना, एनर्जी आ जानी चाहिए यार मेरे पास। चलो एक बार चैट बॉक्स में कुछ खुशबूदार से फ्लावर्स भेजो, कुछ केक वेक पिज्जा विज्जा भेजिए।
आहान शौर्य का कहना है sir your voice is so soothing, it is crystal clear, thank you so much. कुछ चीज़ें गॉड गिफ्टेड होती हैं, परमात्मा की तरफ से, अल्लाह ताला की देन होती हैं, तो उसके लिए शुक्रगुजार होना चाहिए, और जब कोई उसकी तारीफ करे तो उसका भी मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। ग्रेट ऑल माई राजा बेटा एंड रानी बेटियां, याद रखिएगा वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनना है और जीवन में कुछ पाने के लिए बहुत सारा कुछ खोना भी पड़ता है। साहिल बेटा चलिए, सिंगर एंड निकलसन का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल? कहां पे पढ़ते हैं आप ये फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में? भाई जब हम सेल मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि plasma membrane is a bilayer of phospholipids जिसमें बीच-बीच में प्रोटीन्स भी तैर रहे हैं, सो सिंगर एंड निकलसन ने प्रपोज किया था fluid mosaic model to explain the structure of the cell membrane. Examiner के लिए एक और क्वेश्चन, ये दिख रहे हैं फॉस्फोलिपिड्स और बीच-बीच में ये प्रोटीन्स हैं, ग्लाइकोप्रोटीन मतलब प्रोटीन के साथ कार्बोहाइड्रेट जुड़ा हुआ है तो वो ग्लाइकोप्रोटीन बन जाता है। दो वैज्ञानिक हैं, नाम याद रखेंगे, Singer and Nicolson. Plasma membrane bilayer of phospholipids जिसमें बीच-बीच में प्रोटीन्स जो है वो ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स चैनल्स का भी काम करते हैं कि भाई सेल मेम्ब्रेन के बाहर से कोई चीज अंदर आनी है, अंदर से बाहर जानी है, तो वो इसके थ्रू होगा। ओके, पैलेडे, जॉर्ज पैलेडे। अच्छा इनका फेस देखो कितना स्माइलिंग सा फेस है ना, अच्छे लग रहे हैं ये। He discovered ribosomes using electron microscope. Ribosomes क्या होते हैं सेल में? प्रोटीन फैक्ट्रीज भी तो कहते हैं राइबोसोम्स को। राइबोसोम्स आर प्रोटीन फैक्ट्रीज। दो तरह के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं ना, जिनके पास राइबोसोम्स होते हैं वो रफ ईआर होते हैं, जिनके पास राइबोसोम्स नहीं होते वो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। रिमेंबर that Akshay, clear है? प्रोटीन सिंथेसिस में राइबोसोम्स का इंपॉर्टेंट रोल है। पैलाडे पार्टिकल्स सुने आपने कभी? Palade particles, hello Yeshi, God bless you. अगला चैप्टर ग्यारहवीं क्लास का सेल Biology के देख लिए, लिविंग वर्ल्ड के साइंटिस्ट, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के, प्लांट किंगडम के, एनिमल किंगडम में कोई ऐसे किसी वैज्ञानिक का नाम दिया नहीं हुआ, एनिमल किंगडम में सिर्फ फाइलम के ही नाम है सारे, तो एनिमल किंगडम में तो कोई वैज्ञानिक मेंशन नहीं करती है NCERT. मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर में कोई मुझे बता सकता है कौन कौन से वैज्ञानिक आएंगे इसमें? विक्रम कह रहे हैं जूलियस वॉन सेच, सुमित पांडे ने भी सेम नाम लिया है, प्रतीक, विक्रम कह रहे हैं फोटोसिंथेसिस, सयन ने कहा फोटोसिंथेसिस। हेलो सना, कोई बात नहीं, लाइक कर दो सेशन को आते ही।
इवोल्यूशन पे भी आऊंगा सोमन। मिनरल न्यूट्रिशन में जैसा कि आपने कहा Julius von Sachs, he demonstrated a method of growing plants without soil, hydroponics जिसे कहते हैं, बिना मिट्टी के भी कुछ पोषक तत्व डाल करके एक न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन में कई प्लांट्स को बेहतरीन तरीके से उगाया जा सकता है। सोनू बेटा ये किसने कहा था? जूलियस वॉन सैच ने, राइट, क्लियर? और तो किसे? जोसेफ प्रीस्टले, अक्षय ठाकुर ने कहा प्रीस्टले, ऑक्सीजन। जब प्रीस्टले का जिक्र होता है तो ऑक्सीजन का जिक्र जरूर होता है। इंगलमैन, बिल्कुल सही जी। फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स में आ जाते हैं जोसेफ प्रीस्टले। इतने बड़े जार वाला जो एक्सपेरिमेंट था, he performed a series of experiments that revealed the essential role of air in the growth of green plants, है ना भैया। एक चूहा रखा, एक मोमबत्ती जला दी उस जार के अंदर, मोमबत्ती ने सारी ऑक्सीजन कंज्यूम कर ली, चूहा बिना ऑक्सीजन के मर गया। फिर हमने मोमबत्ती के साथ एक पौधा रख दिया, तो हुआ क्या था कि कैंडल ऑक्सीजन यूज करे जा रही है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रही है, प्लांट उस कार्बन डाइऑक्साइड को यूज कर रहा है, ऑक्सीजन बनाया जा रहा है, तो चूहा जिंदा है। तो पेड़ पौधे और जानवर एक साथ आपस में मिलके बड़े अच्छे तरीके से रह सकते हैं। तो ये जो था bell jar experiment Joseph Priestley का है, दिस इज इंपॉर्टेंट। इन्होंने ऑक्सीजन के बारे में बताया था। Jan Ingenhousz, he proved that green plants, the green parts of the plants, they release oxygen and sunlight is required for it. Aquatic plant experiment जो था, है ना, उनको बबल्स नजर आने लगते थे जब वो सनलाइट में रखते थे एक एक्वेटिक प्लांट को, जब सूर्य की रोशनी उसके ऊपर पड़ती थी। रोहित कह रहे हैं, किसने कहा था कि आपकी आवाज जो है ऐसी लग रही है जैसे रात के समय वो आरजेस बोलते हैं। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। <laughs> थोड़ा सा वॉइस मॉड्यूलेशन अगर कर लिया जाए तो आपको वाकई में ही ऐसे लगेगा कि आप किसी आरजे की आवाज़ सुन रहे हैं। तो आज हम प्रस्तुत करते हैं आपके लिए अलग-अलग वैज्ञानिक जिन्होंने Biology के क्षेत्र में बहुत बेहतरीन कंट्रीब्यूशन दी है। तो जल्दी से अपने प्यारे प्यारे लाइक जरूर भेज दीजिए। <laughs> महेंद्र, मजा आया? Prateek, Ayush, great, God bless you all, I love you all. So भैया इन महाशय का नाम भी याद रख लीजिएगा, this is also important, aquatic plant experiment. Great. Vikram ने सभी वैज्ञानिकों के नाम लिख करके भेज दिए, Joseph Priestley, Jan Ingenhousz, Julius von Sachs, Engelmann. Great, wonderful ji, thank you सुमन बेटा, गॉड ब्लेस यू। आ गए हैं जी आपके सामने Julius von Sachs. He found the green parts in the plant. ये तो हमने पहले डिस्कस कर लिया था, where glucose is made and glucose is usually stored as starch. ठीक है जी, प्लांट्स के केस में रिजर्व फूड मटेरियल स्टार्च होता है, जानवरों के केस में जो रिजर्व फूड मटेरियल है वो ग्लाइकोजन होता है। एंगलमैन आ गए जी, ओके, क्लैडोफोरा एल्गा याद रखिएगा। T W Engelmann discovered the importance of red and blue light in photosynthesis.
लाइट आप जानते हैं कितनी अलग-अलग तरह की वेवलेंथ है, तो भाई किस पर्टिकुलर वेवलेंथ पे आपको मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस देखने को मिलता है। The experimental material that was used in his experiment was Cladophora. देखा ये एल्गल फिलामेंट्स हैं, तो एरोबिक बैक्टीरिया यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं ज्यादा इस पर्टिकुलर वेवलेंथ पे, और एरोबिक बैक्टीरिया यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं इस पर्टिकुलर वेवलेंथ पे, राइट। सोनू कुमार कह रहे हैं कि जी मुझे जीवन में इतने अच्छे टीचर पहली बार मिले हैं। चलिए जी, you should be thankful to God and I should be thankful to, to God that हम दोनों आपस में मिले। ठीक है, रेड एंड ब्लू, बिल्कुल सही कहा यशी आपने। सो इंगलमैन का नाम याद रखिएगा, वैज्ञानिकों के नाम याद रखने में कई बार परेशानी होती है, प्लीज मेरी बात मानिए, लिख लिख के याद कीजिए। जो चीज आप अपने हाथ से अपनी हैंडराइटिंग में लिख लेंगे वो आपको ज्यादा बेहतर तरीके से याद रहेगी। सुमन बेटा, ओके, कॉर्नेलियस वैन नील, इन्होंने डिमॉन्स्ट्रेट किया कि photosynthesis is essentially a light dependent reaction in which hydrogen from a suitable oxidizable compound reduces the carbon dioxide to carbohydrates. तो जो कार्बोहाइड्रेट्स बन रहे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड से बन रहे हैं। Cornelius van Niel. Let me tell you, photosynthesis is a very important chapter. Photosynthesis में से कई क्वेश्चंस NEET में पूछे जाते हैं। आप हमारे चैनल पे देखिएगा, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे फोटोसिंथेसिस के aakash byjus neet YouTube channel पे, आप उसे जरूर देख लीजिएगा। ट्रस्ट मी, इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। प्लांट रेस्पिरेशन का अगर मैं जिक्र करता हूं तो जिन वैज्ञानिकों को मेंशन करती है NCERT, Embden Meyerhof pathway, you remember glycolysis को एम्बेडन मेयरहॉफ पाथवे भी कह देते हैं। You have heard of this thing? Now glycolysis क्या है भाई? एक सेल के अंदर जब ग्लूकोज प्रवेश करता है, ग्लूकोज आप जानते हैं प्रिंसिपल फ्यूल है एनर्जी के लिए, तो ग्लूकोज जब सेल में चला गया, अच्छा किसी को पता है कि एनिमल्स के केस में which particular hormone is involved in the entry of glucose into the cells? Can anyone tell me? EMP pathway सही कहा आपने, Embden Meyerhof Parnas pathway, EMP pathway भी बोलते हैं ग्लाइकोलिसिस को। Can anyone tell me which particular hormone is involved in the entry of glucose into the cells in case of animal cells? Well, the correct answer is insulin. Insulin is involved in the entry of glucose into the cells. Glucagon नहीं यशी, इंसुलिन। इंसुलिन मदद करता है सेल के अंदर ग्लूकोज की एंट्री में। आपने ग्लट प्रोटीन पढ़े होंगे ना बायोकेमिस्ट्री में, G L U T, GLUT protein, glucose transporting protein नहीं, ग्लूकागॉन जो होता है ना वो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। सॉरी, ग्लूकागॉन जो होता है ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में ब्रेक करता है। ग्लूकागॉन हाइपरग्लाइसेमिक हार्मोन है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ा देता है। क्लियर? सो ग्लाइकोलिसिस का कंप्लीट पाथवे तो आपने पढ़ा ही है रेस्पिरेशन में, वैज्ञानिकों के नाम जरूर याद रख लीजिएगा। आगे बढ़े। अच्छा, कोई मुझे बताएगा कि इस चैप्टर में कौन-कौन से वैज्ञानिकों के नाम आपने पढ़े हैं? जल्दी से क्विकली, जब प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का जिक्र होता है तो कौन-कौन से साइंटिस्ट्स के नाम आपके दिमाग में आते हैं? जल्दी से, प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में photo respiration, important process, photo respiration, right ji. Then Garner and Allard है, इन्होंने वर्क uh, करा था, this should be photo periodism, heading थोड़ा सा गलत हो गया। <laughs> डार्विन कहां से आपको याद आ गए? आ, रोहित कह रहे हैं कि अगर सचिन सर 100 से 200 साल पहले आए होते तो उन्होंने कुछ ना कुछ जरूर खोज कर ली होती। <laughs> अच्छा जी, नहीं, मैं, मैंने क्या खोज करनी थी। मैं कहूँगा सबसे बेहतरीन बात यह है कि मैंने आप लोगों को खोज निकाला है यूट्यूब के इस माध्यम से, है ना। What can be better than this. Class twelfth में देखें कौन कौन से वैज्ञानिक हैं। चलो, ये, ये नाम सामने आते ही किसका जिक्र शुरू हो जाएगा भैया? जब जेनेटिक्स की बात हो जाएगी सना, जेनेटिक्स की बात होते हुए ग्रेगोर जॉन मेंडल, इनको तो हम भूल ही नहीं सकते। मेंडल ने पी प्लांट का चुनाव किया था जब उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट्स करे हैं, है ना। सो ये रहे जी father of genetics Gregor John Mendel. He conducted hybridization experiments on garden pea, Pisum sativum, pea plant for 7 years. Pea plant का ही क्यों चुनाव करा था, इसको लेकर के भी हमने सारी बातें पढ़ी थी। पी प्लांट का लाइफ साइकिल छोटा है, फ्लावर बाइसेक्सुअल है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन, सेल्फ फर्टिलाइजेशन कराया जा सकता है, कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स उनको मिल गए थे। He proposed He proposed what? He proposed the laws of inheritance in case of living organisms. What all laws? Laws of dominance, law of segregation, law of income, uh, law of segregation, law of uh, dominance. He investigated characters in the garden pea plant that were manifested as two opposing traits. You understand? Uh, trait में और कैरेक्टर में अंतर होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। Trait is a state of a character. Say for example, you're talking about height. Height becomes a character, and when you say that this is a short height, dwarf or tall, that becomes the trait. Artificial pollination, cross-pollination experiments using several true breeding pea lines. तो जेनेटिक्स अगर आए तो ग्रेगोर जॉन मेंडल का नाम हम कभी नहीं भूल सकते। जेनेटिक्स मुझे खुद भी बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है।
Seven pairs of contrasting traits in the pea plant which was studied by Mendel. Contrasting traits में tall plant, short plant, तो character हो गया plant height. मैंने कहा ना ट्रेट और कैरेक्टर में क्या अंतर है? Trait is a state of a character. Sumit Sutton and Boveri का जिक्र कर रहे हैं, इनके बारे में भी पढ़ेंगे। फ्लावर कलर की अगर हम बात करें पी प्लांट में वायलेट एंड व्हाइट है, position of the flower axial and terminal है, पॉड कलर ग्रीन है, येलो है, पॉड शेप इन्फ्लेटेड है, कंस्ट्रिक्टेड है, सीड कलर येलो है, ग्रीन है, राउंड सीड, रिंकल सीड, ये सीड का शेप है। नाउ मेंडल को अपने जीवन काल में जीते जी उतनी ख्याति प्राप्त नहीं हो पाई। क्या आप जानते हैं क्या कारण रहे, क्यों नहीं हो पाई? मेंडल की पर्सनैलिटी इतनी दबंग नहीं थी कि भैया वो बड़ी मजबूती से ऐसे ना गुस्से के साथ, जोश के साथ अपनी बातें कह पाए। वो बड़े ही डोसाइल, पोलाइट किस्म के व्यक्ति थे, ज्यादा शोर शराबा नहीं करते थे। सो, एक ये बात रही। दूसरा ये कि उस समय जब मेंडल अपना ये काम कर रहे थे, जब उन्होंने अपना काम पब्लिश करा, एक तो बहुत ज्यादा वाइड सर्कुलेशन नहीं था उस पर्टिकुलर पेपर का जिसमें उनकी रिसर्च पब्लिश करी गई। देन उस समय चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन की थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन ने पूरी दुनिया को हिला करके रखा हुआ था, तो मेंडल की आवाज दब के रह गई। सारी दुनिया उस समय डार्विन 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 कर रही थी, तो मेंडल की बात को सुनने वाला ही नहीं था। मेंडल ने अपनी बातों में मैथमेटिक्स की नॉलेज लगाई, मैथमेटिक्स को इन्वॉल्व करा Biology में। बड़े आगे की सोच रखते थे वो, बड़ी दूर की। लेकिन समस्या ये थी कि उस समय के उनके बाकी जितने और वैज्ञानिक थे उनको ये बात हजम नहीं हुई। उन्होंने कहा कि भैया मैथमेटिक्स को क्यों तुम इन्वॉल्व कर रहे हो Biology में, दिस इज रॉन्ग, है ना। सो बहुत सारी बातें मिल करके ये हो गई कि उनकी आवाज दब के रह गई। लेकिन बाद में कहते हैं ना, सांच को आँच नहीं, सच्चाई कभी छुपती नहीं है। There was resurfacing of the Mendel's work. Hugo de Vries, Carl Correns and von Tschermak, तीनों के नाम याद रखना। ह्यूगो डी व्रीज म्यूटेशन थ्योरी से भी जुड़ा हुआ है, Carl Correns, von Tschermak independently rediscovered Mendel's results on inheritance of the characters. Clear है? याद रहेगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि कौन तीन वैज्ञानिक थे जो इन्वॉल्व थे in the rediscovery of the Mendel's laws. Great. Rohit कह रहे हैं कि काफी क्लिनिकल केसेस आ रहे हैं। रोहित, मैंने ध्यान ही नहीं दिया चैट में, कोई बात नहीं, क्लिनिकल केसेस होंगे तभी तो आप एक बेहतरीन डॉक्टर बन पाएंगे और इनका इलाज कर पाएंगे। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस का जब जिक्र होता है तो हमें ध्यान रखने हैं सटन एंड बॉवरी, राइट जी, जिन्होंने क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस दी है। Every chromosome has an almost identical partner, so chromosomes they occur in pairs. जिस बात का जिक्र मेंडल कर रहे थे वो फैक्टर कह रहे थे। मेंडल उस समय कोई क्रोमोसोम तो दिखा नहीं पाए थे, है ना, उन्होंने फैक्टर वर्ड यूज किया था and he was not able to prove the physical existence of those factors. तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के अनुसार chromosomes come in pairs, chromosome segregation occurs during gamete formation and chromosome segregate independently of each other.
Experimental verification for chromosomal theory of inheritance, याद है जी? ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर। भाई ड्रोसोफिला का जिक्र हो तो मॉर्गन का नाम आएगा। जैसे होता है ना कुछ चीजें जुड़ जाती हैं, Morgan and Drosophila, right, Mendel and garden pea, ऐसे हो जाता है, Darwin and Galapagos Islands. So Drosophila melanogaster fruit fly. Morgan के कंक्लूजन्स ये रहे that eye colour was linked to sex, specific genes are carried on specific chromosomes, genes located on sex chromosomes exhibit unique inheritance patterns. अगर आपको ये सारा सेशन पसंद आ रहा है तो इस पूरे का पीडीएफ आपको मिल जाएगा, जिसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। NEET aakash डिजिटल ये एक टेलीग्राम ग्रुप है, बायो की रणनीति ये एक और टेलीग्राम ग्रुप है, एंड जो बच्चे मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं उनके लिए ये रहा doctor Sachin Kapoor talk, T A L K talk. Let's talk to each other. Gene mapping, NCERT इनका जिक्र करती है, Alfred Sturtevant. Alfred Sturtevant used the frequency of recombination between gene pairs on the same chromosome as a measure of distance between genes and mapped their position on the chromosome. Gene mapping, आपसे इतनी बात पूछी जाएगी कि जीन मैपिंग से रिलेटेड किस वैज्ञानिक का नाम है भैया? Alfred Sturtevant. Then comes the second chapter, that is molecular basis of inheritance. Frederick Miescher. अभियान चल पड़ा कि भाई ढूंढो जेनेटिक मटेरियल क्या है, क्या ये प्रोटीन्स हैं, क्या ये न्यूक्लिक एसिड्स हैं। So Miescher, Miescher identified DNA as an acidic substance present in the nucleus, और उन्होंने कहा भाई न्यूक्लियन एसिडिक, एसिड बोलते हैं ना, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड किस कारण से एसिडिक है? कोई मुझे बता सकता है किस कारण से एसिडिक है? Phosphoric acid, phosphate. Erwin Chargaff, Chargaff's rules, ATGC, याद है जी Chargaff rules. For a double stranded DNA, the ratio between adenine and thymine and guanine and cytosine are constant and equals 1. Chargaff's rules याद है सबको? सोनू कुमार, इमरान, बताइए जल्दी से। विक्रम, चारगफ्स रूल्स इंपॉर्टेंट है। जेनेटिक्स जब आप पढ़ते हो ना तो जरूर पढ़ लीजिएगा। A T G C, adenine, thymine, guanine, cytosine. Wilkins and Franklin, Wilkins and Franklin, Maurice Wilkins, Rosalind Franklin, X-ray diffraction photograph of DNA.
अब ये अपने समय की बहुत बेहतरीन खोज रही है। कितनी पुरानी बातें हम कर रहे हैं, है ना। कितना मुश्किल रहा होगा तब ये जान पाना कि भाई डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा है। फिर आप जानते हैं वॉटसन एंड क्रिक ने कमाल करके दिखाया, double helical structure of the DNA. Remember James Watson and Francis Crick. तो जब भी double helical structure of DNA की बात होगी तो वॉटसन एंड क्रिक का नाम जरूर आता है। डीएनए के दो स्ट्रैंड्स जो हैं आपस में एंटी पैरेलल हैं, तो आप जानते हैं शुगर फॉस्फेट बैकबोन होती है और न्यूक्लियोटाइड्स जो है, नाइट्रोजनस बेसिस जो हैं, एक दूसरे के आमने सामने हैं, जिनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स पाए जाते हैं। Frederick Griffith, Griffith's transformation experiment याद है जी? The bacterial transformation was shown by him, और उन्होंने यूज किया था Streptococcus pneumoniae bacteria, R strain, S strain, virulent form, non virulent form. तो ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट उन्होंने बताया था। बैक्टीरिया की कॉलोनीज ली थी, स्मूथ कॉलोनी एस स्ट्रेन वाली जो कि वायरुलेंट है, रफ कॉलोनी आर स्ट्रेन वाली जो कि नॉन वायरुलेंट है। जो स्मूथ कॉलोनी है उसमें पॉलीसेकेराइड का कोटिंग है, रफ वाले में पॉलीसेकेराइड का कोटिंग नहीं होता। Then comes Oswald Avery, Colin MacLeod and MacLean McCarty. They performed biochemical characterization of the transforming principle. कि वो जो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल था जिसकी फ्रेडरिक ग्रिफिथ जिक्र कर रहे थे वो एक्चुअल में था क्या? क्या वो प्रोटीन्स थे, क्या वो कार्बोहाइड्रेट्स थे, क्या वो न्यूक्लिक एसिड्स थे? तो इस चीज के बारे में बताने वाले ये तीन वैज्ञानिक थे। प्लीज नोट जरूर कर लेना, एक सिंगल पेज होना चाहिए आपका जिसपे एक तरफ वैज्ञानिक जो कि NCERT में मेंशन है और सामने उनका contribution. Hershey and Chase, Hershey and Chase experiment याद है, बैक्टीरियोफाज वाला। They performed what? Hershey and Chase performed transduction experiment. They worked with T2 bacteriophage and E. coli bacteria. What is a bacteriophage? Viruses which attack bacteria. They gave this proof that DNA is the genetic material. कितने वैज्ञानिकों को कितना समय लगा प्रतीक बेटा फाइनली ये बता पाने में कि डीएनए है जेनेटिक मटेरियल, प्रोटीन्स या कार्बोहाइड्रेट्स नहीं है। बैक्टीरियोफाज एक वायरस होता है जो बैक्टीरिया पे हमला करता है। ओके, मेजलसन एंड स्टॉल्स एक्सपेरिमेंट, जाना पहचाना आपका semi conservative mechanism for DNA replication. मैं आप सब लोगों को बता दूं जो इससे रिलेटेड डिटेल्ड वीडियोस देखना चाहते हैं, जेनेटिक्स जिनका स्ट्रांग नहीं है, स्ट्रांग करना चाहते हैं, सो राजा बेटा आप हमारे चैनल का प्लेलिस्ट देखिएगा, आपको जेनेटिक्स के सेक्शन में मेरे और मेरे अलावा इवन पंखुड़ी मैम, बीना मैम के वीडियोस भी मिल जाएंगे जेनेटिक्स के विषय पे, बेहतरीन क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, वंडरफुल एनिमेशंस, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। Okay, Taylor's experiment, faba beans के ऊपर हर्बर्ट टेलर ने एक्सपेरिमेंट करा।
इन्होंने यूज करा था radioactive thymidine to detect distribution of newly synthesized DNA in the chromosomes, right? Vicia faba, faba beans के ऊपर ये प्रयोग किया गया। Then comes lac operon, another important concept in genetics. Francis Jacob and Jacques Monod, right ji, Jacob and Monod का दिया हुआ लैक ओपेरॉन। कोई मुझे बता सकते हैं लैक ओपेरॉन में लैक वर्ड का मतलब क्या होता है? This lac stands for what? बताइए जी जल्दी से, lac stands for what in this lac operon? जल्दी से। लैक्टोज, सयन, आस्था पटेल, रोहित, शमा शर्मा, बिल्कुल। आई कब करवाओगे? शमा ने पूछा। शमा आप देखना यूट्यूब पर आई से रिलेटेड मेरे वीडियोस ऑलरेडी भी हैं, ऐसा कोई टॉपिक ही शायद आपको नहीं मिलेगा जिसके वीडियोस आपको नहीं मिलेंगे यूट्यूब पे, तो आप सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएंगे। इवोल्यूशन का जिक्र होता है तो लुइस पास्चर है ना, लुइस पास्चर ने कहा था ना, swan neck shaped flask design करी थी उन्होंने, so he disproved abiogenesis. Louis Pasteur finally disproved abiogenesis. Abiogenesis का यही माना था ना that life arises spontaneously from non living matter. Pasteur ने कहा कि भाई ऐसा नहीं हो सकता, life doesn't arises spontaneously, life arises from the pre existing life only. तो लुइस पास्चर का ये कंसेप्ट था, लुइस पास्चर ने ये योगदान दिया था, इन्होंने बायोजेनेसिस प्रूव करा था। उसके बाद NCERT जिक्र करती है ओपेरिन एंड हाल्डेन का, right? Alexander Oparin and JBS Haldane. Oparin and Haldane ने जो है ये कहा था that life originated on earth millions of years ago and the conditions on primitive earth were entirely different from present day conditions. उस समय फ्री ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं थी, whatever oxygen was available it was in bound form in the form of metal oxides. There was abundance of methane, ammonia, hydrogen, water vapor, ये सारे मिलते गए पानी में। Life originated in water because water is an excellent solvent and it provides maximum chances for molecular interaction. तो उन्होंने कहा कि भाई पानी में अमीनो एसिड बन गए, पानी में फैटी एसिड बन गए, न्यूक्लियोटाइड बन गए, इन्हीं चीजों ने फिर घुल मिल करके आपस में फिर एक सेल जैसी चीज बना दी होगी। जो बातें थ्योरेटिकली कहीं ओपेरिन एंड हाल्डेन ने, उसी चीज को एक्सपेरिमेंटली प्रूव करा था यूरे एंड मिलर ने। Harold Urey and Stanley Miller at University of Chicago, they designed a special type of experiment called simulation experiment and they performed this experiment with this apparatus. इस अपरेटस का नाम बता सकते हैं क्या था जी? इस अपरेटस का नाम था स्पार्क डिस्चार्ज अपरेटस। इस स्पार्क डिस्चार्ज अपरेटस में यूरे एंड मिलर ने वो सेम हालात क्रिएट करने चाहे जिनका जिक्र ओपेरिन एंड हाल्डेन कर रहे थे कि धरती पे लाखों साल पहले इस तरह से सिंपल नॉन लिविंग चीजों से एक लिविंग सेल बना होगा। ठीक है मेरे बच्चे, ना आगे इवोल्यूशन में मेरे फेवरेट हैं जी Lamarck, Jean Baptiste de Lamarck. Lamarck ने कंसेप्ट दिया है लेमार्किज्म, जिसे हम theory of inheritance of acquired characters भी कहते हैं, theory of use and disuse of organs भी कहते हैं। भैया ये भी लिख लेना, ये पूछ लेंगे। Theory of inheritance of acquired characters किसने दी है? लेमार्क ने। दूसरा नाम लेमार्किज्म या फिर theory of use and disuse of organs, right ji. Evolution of life forms had occurred but driven by the use and disuse of organs. Details Lamarckism की जो है मैं ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, तो इस चीज की चिंता आप मत कीजिएगा। देन मेरे favourite Charles Robert Darwin. He was born in Shrewsbury in England. His father sent him to Scotland to study medicine, but he was more interested in studying nature. Henslow arranged a trip for him in the ship HMS Beagle. HMS Beagle नाम के शिप में दुनिया भर की यात्रा करने का उन्हें सुनहरा अवसर प्राप्त हुआ था और अपनी इस यात्रा के दौरान वो गैलापागोस आइलैंड्स पर भी गए थे। NCERT गैलापागोस आइलैंड्स को मेंशन करती है, तो ये ध्यान रखिएगा बेटा। डार्विन ने दी है theory of natural selection, right. किताब लिखी है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। एक्चुअल में theory of natural selection jointly propose करी गई है Alfred Russel Wallace and Darwin के द्वारा, लेकिन बेचारे अल्फ्रेड रसल वैलेस जो है इन्हें हम भूल ही गए हैं, इनको हम फॉरगॉटन इवोल्यूशनिस्ट के नाम से भी जानते हैं। He studied flora and fauna of Malay archipelago. उस समय इंडोनेशिया मलेशिया को मलय आर्चिपेलागो कहा जाता था। ह्यूगो डीवरीज का जिक्र आता है जब आप बात करते हैं म्यूटेशंस को लेकर के, ठीक है जी। So mutation cause speciation, saltation mean single step large mutation. Hugo de Vries ने किताब भी लिखी एक म्यूटेशन थ्योरी, राइट जी। He worked on which plant, कोई मुझे बता सकता है ह्यूगो डीवरीज ने जिस प्लांट पे काम करा था, सेल्फ पॉलिनेशन एक्सपेरिमेंट करे थे उन्होंने, कौन सा प्लांट था? प्रेम, प्रतीक, अक्षय, सोनू, सयन, इवनिंग प्रिमरोज, ओइनोथेरा लमार्कियाना, बिल्कुल सही कहा जी, इवनिंग प्रिमरोज, एकदम सही बात, होशियार बच्चे हो गए। सो डार्विन की थ्योरी और ह्यूगो डीवरीज थ्योरी का कंपैरिजन है यहाँ पे, ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप एक बार इसे जरूर पढ़ लीजिएगा। Ernst Haeckel, biogenetic law. The stages of development for an animal embryo are the same as other animals adult stages. Biogenetic law भी कहा जाता है। Then Carl von Baer, इन्होंने डिस्प्रूव किया था बायोजेनेटिक लॉ, इनको फादर ऑफ मॉडर्न एम्ब्रियोलॉजी भी कहा जाता है। Father of ancient embryology Aristotle हैं। मैल्थस, डार्विन इनसे बड़े प्रभावित थे। He was an economist, अर्थशास्त्री थे। He has given the theory of human population growth. Malthus ने ये कहा था कि फूड सप्लाई जो है it increases in arithmetic progression but the population increases in geometric progression. तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि sufficient food material is available for all the members of a population. इसलिए स्ट्रगल जो है जिंदा रहने के लिए वो तो लगी रहेगी। Then NCERT जिक्र करती है हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल का। हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल ये कहता है that gene frequency remains constant generation after generation in a randomly mating sexual panmictic population if certain hypothetical conditions are satisfied. So Hardy Weinberg बात कर रहे थे एक ऐसी पॉपुलेशन की जो कि एग्जिस्ट ही नहीं कर सकते, एक नॉन इवॉल्विंग पॉपुलेशन की। इन्होंने कहा था there should be no entry into the population, no exit from the population, mutations are not occurring, mating is completely random, every allele has an equal chance of being passed on to next generation. तो जो बातें हार्डी वेनबर्ग ने कही थी वो हाइपोथेटिकल है, वो संभव नहीं है। Hardy Weinberg equilibrium, it is talking about a non-evolving population. Equation याद रखना, p plus q का whole square is equal to p square plus 2pq plus q square plus 1. मैं आपको फिर से बता दूं, जो बच्चे ये सेशंस डिटेल में देखना चाहते हैं, जिनको कोई भी कंसेप्ट मान लीजिए नहीं समझ आया, तो चैनल का प्लेलिस्ट जो है वो जरूर जरूर एक्सप्लोर कर लीजिए। और जिन्होंने अभी तक भी लाइक का बटन नहीं दबाया, यार गला थक गया बोलते बोलते, लाइक्स तो बनते हैं जल्द से जल्द। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज का अगर मैं जिक्र करूं तो William Harvey, father of blood circulation, he demonstrated blood circulation in a living snake. Microbes in human welfare में एंटीबायोटिक्स का जिक्र आता है तो भाई Alexander Fleming, Alexander Fleming discovered penicillin antibiotic, penicillin Penicillium notatum से मिलता है। Then Alexander Fleming and Boris Chain and Walter Florey को नोबेल प्राइज दिया गया था 1945 में। बायोटेक्नोलॉजी का अगर मैं जिक्र करता हूं तो Stanley N Cohen and Herbert Boyer, right, for the demonstration of recombinant DNA technology. These scientists came up with the idea of combining the DNAs of two different organisms, recombinant DNA technology. Polymerase chain reaction का जिक्र होता है तो Kary Mullis, the PCR, polymerase chain reaction technique was invented in 1985 by Kary B. Mullis. Then PBR322, Bolivar and Rodriguez. Bolivar and Rodriguez were the scientists who first constructed PBR322 cloning vector. Let me tell you, this is important and this can be framed as a question. बच्चे कह रहे हैं चाय पानी पी लीजिए, नहीं बस सेशन खत्म ही होने वाला है, जल्दी से इकोलॉजी पे हम आ गए हैं। इकोलॉजी में आप पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल याद है जी आपको, G F Goss exclusion principle, competitive exclusion principle. It states that two closely related species competing for the same resources cannot coexist indefinitely And be uh, and the competitively inferior one will be eliminated. Paramecium caudatum, paramecium aurelia की एग्जाम्पल इसमें आपको याद होगी। अच्छा, मैं जल्दबाजी में पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल बोल गया। पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल आपने कहां पढ़ा है? केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। चलिए जी, ऑल माय राजा बेटा एंड रानी बेटियां, मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे बोर्ड एग्जाम्स देने जा रहे हैं उन बच्चों के लिए 5 फरवरी से 12 फरवरी तक हम कंप्लीटली एक ऑल इंडिया लेवल का मॉक बोर्ड एग्जाम सीरीज चला रहे हैं। सो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखिएगा, आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर जाकर के आप रजिस्टर कर दीजिएगा and it is completely free of cost. ये हमारे कुछ प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं जो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखेंगे, उस पर जाकर के आप क्लिक करेंगे, आप परचेज कर सकते हैं। Rankers package, scholars package, daily practice set package या मॉक टेस्ट पैकेज। यदि आप YTNEET10 ये कोड यूज करते हैं तो आपको स्पेशल Discount मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में स्मार्ट प्लेलिस्ट मिलेगी which is your one stop solution for all your needs related to NEET. PDF notes, daily practice papers, annotated sessions, everything you will get. NEET Aakash digital Telegram group आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है जी। So keep learning all my राजा बेटा एंड रानी बेटियां, I wish you all the best for a very bright and prosperous future. नमस्कार, bye bye, God bless you all. Session को लाइक और शेयर जरूर करना। बाय।